अवाजे कौम टीवी दे बलो प्रोग्राम अखर का पियोदे विच मैं ग्यानी गुर्जीत सिंग पट्याले दो आप सारियां संगतां दा स्वागत कर दें सारियां नो गुर्बक्षिश फते परवान होवे वाहि गुरुजी का खालसा वाहि गुरुजी की वदे एस प्रोग्राम दा मुख मकसद संगतां देताईं गुर्मानी दे जो शब्द ने उनना दे अर्थ ओ समझाओना जो स्टीक पढ़के भी मनुख दे मन दे विच पूरी तरह दे नाल साफ नहीं हो पाउंदे कताबां भी मनुख पढ़द है ओ शब्द ऐसे ने जो मनुख जानदा भी है उनना दे विच्दी भी लंगद है पर फिर भी उननों बिलकुल ओसे तरह दे नाल भी ये संखेप शैलीद है एज इट इस तरह दे नल बने हैं ओ समझाओना इस दे तहत असी हर प्रोग्राम दे विच वकवक गुर्बानी दे शब्द ओ संगतां दे अग्यों लेके ओने हैं अनेका बाणिया ने गुरु गुरंत साब दे विच गुरु नालंक साब दी सेद गोष्ट है मनुक पड़द है पर सेद शबत दे मनुक सुन लेंद है भी सेद सिद्धा दे नाल गोष्ट गोष्टी पर गोष्ट दे की अर्थ ने गोष्ट की नों कहन दे ने पाई गुर्दास जिदियां वारांदे विच गंगु तेली दी ते पंड़त दी गोष्टी दा जिकर है गंगी तेली दी गोष्टी हुई है पंड़त दे नाड और वो बिल्कुल चुप रहके हुई है उन्हाने तुसी यो वार्प दी पौड़ी पड़ी होनी है वियो एक उंगली खड़ी पांच जुगणां खड़ा उन्हें एक उंगली खड़ी कीती उन्हें दो खड़ीयां कीती उन्हें पांच खड़ीयां कीती उन्हें मुठ खड़ी कीती सामने एक दूसरे दी जड़ी ग गोश्ट शिद्धान दे नाल गोश्टी गोश्ट शब्दन मनुक ने सुनते ले गोश्ट दे अर्थ ने लिखन दे विच ते इस्तरान दे नाल लिख देता है गल होवे गगा गल दा इजड़ा होड़ा हो होवे सामने एन बिल्कुल आमने सामने बैठे ने टेक के ए टेकन दे गल जड़ सामने टेक के हुंदी है उन्हों केंदे ने गोश्ट महराज अरंब भी करदेने सिद्ध सबा कर आस्चन बैसे संत्थ सबा जयकारो फिश्च सबा लाकर के आस्चना दे उपर बिराजमान ने आस्चना तो नहीं हिले बैठे बैठे टिके टिके बैठके टिक के फिर जबान देना बोल रहे इने सवाल कर रहे इने सतगरू जवाब दे रहे इने उन्हों केंदेने ए गोश्ट जो थे बैठके कई बार तुस्सी देख दे हैं भी जी किसे नों बलाया गोश्टी द europé ket पास्ते मनुख खड़े होके एक दुझने लड़न लग पेंदेने या बाहां मारन लग पेंदेने अपने अस्थान अगर तु हेल पें अपने अस्थान तो फिर गोश्टी नहीं है गोश्टी दा अर्थ है तू बैठे को कि सामने बाड़ा सवाल कर रहे है शब्द तेनु दे रही तुमभी उनों सुना, तुमभी बोल जवाव दे जाब लग दुनिया रही है नानक किछ सुनी रही है किछ कहिए भी अगले दिया सुनियाां भी चाहिद दियांने आपना कैना भी चाहिद है इनु कहित ने गोश्ट सिद्ध गोश्ट रामकली वटहां सराग देविच अलाहनिया गुरु सहबाना दे शब्द ने जद गुरु कर देविच जगत देविच कोई प्राणी चलाना कर दे उदा फिर ससकार कीता जान दे सोला सावदा पाठ कीता जान दे अरदास कीती जान दी ये उस्तो बाद उदे सारे परवार दे मेंबर रिश्टेदार, मित्तर ओ गुर्दवारा साव दे विच पांच देने उद्थे फिर अलाणियां दा पाठ हुन दे कई एक शब्द पढ़ देने कई सारी अलाणियां दा पाठ कर देने अलाणिया दी बाणी अलाणिया दे अर्थ ने अर्थी सलाणिया ओंज जड़े जगत अर्थी नू सलावना तर्ज ओही ए अलाणिया दी आम जद का रांदे विच मनुख नू चकन लगदे ने जड़े वैन पाए जान दे वी जी ए बड़ा चंगा बंदा सी मेरे नार बड़ा प्यार सी इसराअदे नार पैन्द याद कर दी है पतनी याद कर दी है बच्चे याद कर दीने सकेसबंदी कोई है इसराअदे उनूं कहिने अलाहनिया अर्थी शलाइभिbyजड़ा मरेया पे है जिदी अर्थी अर्थी है उन्हों सलाया जा रहे है उन्हों केंदेने अलाहनिया उसे तरस दे गुरु साब दी बाणिया है उदा मतलब है परमात्मानों सलावना विजी ने बनाया है उन्हों सलावना ए बाणियां दे नाम ने और बकैदा उदे अर्थ ने उदा दे कली कली शब्ददए संखेब शैली दे शब्दने विस्तार दे नलतों आटे अगी अरत रखेने फिर एक शब्द है बाबर दे हमले दा जिकर रहे ते ने शब्दने इमनाबाद दे विचो ने हमला की ता इतिहास क कटना एऊ दा भी जिकर है गुरुबानी दे बच कही इतिहास कटना हो önem्हादा जिकर है जिवे गुरु अमरदास जी ओ तीर्थ उद्धम सत्गुरु किया लोग दा अरथा गंगा टे जांदेने जमनाते जान देने उदा वकैदा गुरू रामदास जीने जिकर कीता है सुलिही खान उदे आउनदा जिकर है उदे इतिहासक शब्दने एसे तरान दे नाल भाबर दा हमल है तिन शब्दने आसा रागदे विचने तलंग रागदे विचने दो शब्दासा रागदे विचने एक तलंग रागदे विचने हुन बाबर और अकसर साथे परचारक जद उन्ना शब्दान दी कथा कर देने फिर ओ संगतानों दस देने वी गुरू साब बड़ी दलेरी दे नाल बाबर दे सामने खड़े होई और उन्नों कहें देने तू बाबर नहीं है जाबर है मनों को दो शब्द पढ़ लेंदे बाबर भी पढ़ लेंदे सुन लेंदे पर चारकांदे कोड़ों जाबर भी सुन लेंदे पर उन्नों पुछे भी कोई बाबर कीनों कहें देने ते जाबर कीनों कहने ने ए उदा नाम ए तखलस है बावर ए दे अर्थने बबर बराबर मतलब के शेर दे बराबर बबर बराबर जिमेंदी असी कहने भी फलाना मनुक शेर है वो कहने ने ते शेर दे बराबर है भी शेर ही है बावर ये उन्हें तखलस अपने आपनों दिता महराज ने जद उन्हों देखेया उदे सपाईयां ने बड़ी बेश्टी की थी ठीक है तू पुर्शानों मारे है इस्तरियां दियों ने जिन से सोहन पटियां मांगी पाए संधूर सेसर काती मुनियन गल विचावै तू ओ जेडे इस्तरियां दे केस सी पटियां गुदियां हुईयां सी ओने कैंचियां दे नाडो दे सपाईयां ने कटियां तू उड़ पाई संधूर दी जगा थी तो बड़ा कुझ दूना लबापर रहा बड़ियां उन्हों सजामा मिलियां महराज ने उन्हों आख्या जाबर जाबर दे अर्थने जलाद तू बाबर नहीं है तू जाबर है जाबर दे अर्थने जलाद बराबर तू जलाद दे बराबर तू अपने अपनो शेर दे बराबर कह रहे हैं पर सानू ते तू जावर लग दें, तू जलाद दे बराबर हैं, तू जलाद ही हैं, आके तू जो इस तरह दा नुकसान कीते हैं, ए जो तू एमना बाद दे विच जलम टाया है, तू जलाद दे बराबर हैं, बाबर नू जावर कहना, गुरु गोविन सिंग जी महराज, उन बाबर के लह बाबे के बाबर के दो आपकी ये परमेशर सो ए नाम गुरु ग्रांत साथ देविच बाबर नहीं है दसम ग्रांत देविच है इतिहास देविच है फिर एक जिड़ा असी अक्सरी पढ़ देए है चक्खड गुर्बानी देविच है उदा जिकर चाड चक्खड ओहाड लेहरी वेहन लखे सारी सत्गुर्ष यो अलाई बेडे डुबन ना ही पाओ चक्खड अक्सरी मनुक पढ़ देए चक्खड चक्खड बंदा के देए भी बड़ा चक्खड आया कई बार केंदा है मीं आया पर कई बार केंदा है भी चक्खड आया चक्खड दे अर्थ ने चक्खड ओदों उसनु केहा जान दा है मीं है तेज हवा चल लिए और केंदा है भी चक्खड सी मीं भी पह रहा सी तेज हवा भी चल रही सी और हवा दे गती एंनीक तेज सी वी जेड़े द्रक्त खड़े होए सी चुके खड़े तुसी देखे आउना है वि जदो आन मी पेरे होवे बड़ी तेज हवा चल रही होवे कई द्रक्ता नो ते जमीन दे नला दें दे तेज हावा दे विजबे द्रखत ने उल ठले नोचुक जान देरे चकखळ चुके घड़ जर thumbs होई द्रखत सी और चोक गए ने फिर कहले ने चकखळ चखळ दे एह अर्सने गुरुबानी दे विचेडा सी करे फिर एक गुरुबानी दा शावद है मखटू अक्सर पंजाबी दे बेच भी मनुख पर्क बर्त दे मखटू ये इस तरह देनाल देखेया मिलते है गुरु नानक साब उनना दीज़ेडी बानी है उदे बेचे दा जिकर है मखटू कोई मनुख कामकार ना करे पोखते उननों लगेगी लगेगी जीवन दे विचो दे लोड़ा भी ने ठीक है तुसी कमा के भी गुजारा कर सकते हूँ फिर ते मनुख केंदे भी ते कमाई वाड़ा है उनने कमाई वाड़ा ते नहीं है लोड़ाएं दिया है गियाने फिर उन्हों केंदेने मखटू विये कमा के गुजारा नहीं कर रहे है मंग पोख ते सुबाव के लगनी उन्हें कमा के अपनी पोख पर रही है पोख नोंने शांत कर ले है निवेर्थ कर ले है पर ए मनुख ऐसा है विये ने मंग के मंग खा पेट परू ए ओ मनुख है जेड़ा दूजियां दे कोड़ों मांग के आपने पेट दी जेड़ी पोख है उन्हों मेट दै ओस मनुख नों केंदेने मखटू गुरू साब जिकर कर देने मखटू कोई कै कान पड़ाई भी इन्हें अपने कनानों पड़वा के मुंद्राँ पालियाने मखटू है भी चलो भी एकतेओ मनुख ने जड़े साधना करनवाले ने जड़े साधना कर देने हो भी गुजारा लोकां तो ले लें देने परे आलसी मनुख सीगा इन्हें सोखा तरीका कड़े अभी अर कन पड़वाओ उखे मुलना करे मसीथ ग्यान भी होना गाव गीथ कोई घ्यान नी सी अंदर परमात्मा दा कोई तडपनी सी गीद गाउन लगपे है कान पढ़वा लेने मखट्टू हुए कै कान फढ़ाई पढ़वाई कान पढ़वा लेने मखट्टू सीगा फक्र करे हो और जात कवाई भी बड़ा पने आप जमान कर दे है मैं ते तार्मक मनुख है एस तरहां दे नाल है मखट्टू फिर एक मम्मे तो होर शबद है जो अक्सरी मनुख गुर्बानी दे विचते नहीं है पर जद मनुख मुंडियानू देख दे ते मनुख मंडीर भी यर बहुत मंडीर मैं उते मंडीर सेगी अक्सरी जड़े कॉल जान दे विच मिड़े मनुख ने ओए शबद बर तो दे ने मंडीर जमिदी असीम आप जाबी बसान दे विच चल देने होनते चलो कारा आ गई आने फिर भी बसान दे विच बहुत मनुख जान देने उकेंदा भी बास दे विच मंडीर चड़गी सी बहुत भी ते पर हुन सामने वाला पुछे मंडीर दे की अर्थ ने ओ है मुंडियां दे पीड जड़े मुंडे ने मंडीर दे अर्थ ने मुंडियां दे पीड जड़ बहुत मुंडे कठे हो जान ये आ मुंडियां दे ते आ जड़ा है गए पीड पीड भी बहुत मुंडे कठे होए ने उनों केंदे ने मंडीर फिर गुर्बानी दा एक शबद है और ऐसे ऐसे शबद ने भी जिनूं मनुख नूं लगदा है भी मैनूं पता ते है जिवेदी गुरू अर्जन देव जी महराज उनना दा सलोक है परमानो एस्तरा दे नार पर्यंत अकास है अकास है दीप लो से खंडने दीप लो से खंडने ए उनना दा शबद है इस्तरा दे नार ए एक पंगती है गुरू अर्जन देव जी महराज दे शबद दी परमानों पर्यंत कास है दीप लो से खंडने गशेण नैन परेण नानक बिना सादू न सिद्यते ए पूरा इदे विच बड़ी संखेप शेली है इस वास्ते ए शब्द लिखे है अद्दाहा है पर्मानू दे अर्थ ने पर्म अनू पर्म अनू विजो सब तो बरीक है पर्यंत दे अर्थ ने पार जाना अन्त विजी तो अग्गे जाया ही ना जा सके दीप दे अर्थ ने उन सब्द दीप ने दुआले खाई पाणी जी दे आले दुआले पाणी है उनू कहने दे ने दीप फिर किशावद है से खंडणा है से खंडणा है पाहाड़नू कहने दे ने तुसी प्रफेसर साब सिंग उदा स्टीक पढ़के देखों पाहाड़नू से खंडणा है कहने दे ने पर जे तुसी इस शावदनू देखों ए है सेर खंडणा है पाहाड़नू से खंडणा है इस वास्ते आख दे ने वी पहाड दा जेडा थले बाडा हिस्सा है ओते इकोई है पहाड पहाडा दे विच पर जेडियां उपरोदियां चोटियां ने सेर है खंडण हैं दे अर्थ ने वक वक वियोदिया चोटिया पहाडा अदय विच इस्टराअध के अदनाण हुंदेव चोटिया वाक्वक थे थल्लों एकोई हंद़े सिर्ख हंडण है विउप्रों वाक्वक है इस्टराअध को分ना अदनाल Gir recesome अर्थने सेखंडने भी ए गशेन नैंड पर ए नानक बिना साधूना सिद्यते पी तू आख परंदे समय दे विचे सारा कुछ कर लमें फिर भी तेरी होम में गुरू तो बिना नहीं मिटेगी सिद्य हते ए जड़ा शब्द है सिद्य हते अदा हा है इदे अर्थने भी पूरा हा है हंकारदा परतीक है ए जड़ा सिद्य हा है डंडी है ए तेरी बिना गुरू तो नहीं मिटेगी विद्धा हाहा रह जाएगा गुरू दे नाल उपरला पासा मिट जानगे ए नहीं बनेगा इथे ही असी आज दे प्रोग्राम दे समापती कर दे हैं उमीद है तो आनू ए शब्दा दे अर्थ तो आड़े मन दे विच शांती पैदा करनगे तो आड़े अंदर रस बनेगा अग्गे तो भी असी समय दे ना तो आड़े अग्गे प्रोग्राम लेके हाजर हो मांगे सारे दर्षका दे कोड़ों असी बिदाईगी लेने हैं वाही गुरू जी का खाल सा वाही गुरू जी की पते